जय स्री राम जय हन्मान ओं स्री हनुमन तेनम हन्मान जी का असिरबाद सदा आप पर बना रहे हन्मान जी के असिरबाद से आपका भग्यू देव हो जीवन में सुक समरिदी सो भग बरे आपका कल्यान हो अपको भग्यू साली बनाएं संकत से रच्छा करो हे महवीर हन्मान संकत मोचंकिरपानः जय हन्मान जय जय हन्मान तुलारासिवारो मंगलवार का दिन 18 अक्टूबर, सिद्योग, पुस्यन चत्रे, सनी, विरस्पती और सुक्र का परभाव, राभु की इचाया, चंद्रमा और मंगल की दृष्टी आज आप बड़े भाग्य साली हैं, आज का दिन आपके लिए उत्सव के तरह का दिन होगा पावर, पोजीशन, धन, दौलत, सोहरत, इज्जत आपकी बढ़ने वाली है, क्योंकि सुक्र का रासी परिवर्तन, सुक्र का गोचर आपकी जीवन में धन वर्षा करेगा सुक्र जो आपकी कुनली में केंदर तिरकोन राजयोग बना रहा है, आपकी जीवन में बड़ी सपलता, काम्याबी और सुक्र लेकर आया है, नई नौकरी, अच्छी पत्नी, अकूद धन, क्योंकि सुक्र आपके लगन का स्वामी है, पुस्ण अचत्र में जब सनी सुक्र बिरस्पती का परभाव रहेगा, तो 18 क्टूबर मंगलवार के दिन सुक्र का रासी परिवर्तन होगा, और सुक्र आपकी कुनली के लगन में गोचर करेगा, जो तिरकोन राजयोग बनाएगा, जब आपकी कुनली में लगने पंचम भाव का स्वामी और भाग्या स्थान क स्वामी एक दूसरे से संबन्द बनाता है, तो आपकी कुनली में केंद्र त्रिकोन राजयोग बनता है, दिपावली से पहले पुस्न छत्र में लच्मी क्या आगमन आपकी जीवन में स्वाभग सम्रिद्धी, क्योंकि सुक्र का रासी परिवर्तन सुक्र आपके लगन का स स्वामी है, अज सुक्र आपकी कुनली के लगन में उच्का होकर गोचर करेगा, आप बड़े भाग्य साली हैं, इस समय सुक्र चित्रा नचत्र में मंगल के परभाव से परभावीत है, जबकि सनी धनिश्वा नचत्र में और सुर्ज भी चित्रा नचत्र में मंगल के आपकी कुनली के कर्मस्थान में चंद्रमा का उदैव होना आज का दिन आपके लिए बड़ा भग्य साली है पुस्ण चत्र में आपकी जीवन से असुव योग नश्ट होता है आपकी कुनली में जो भी दो से वो दूर होता है आपकी जीवन में प्रभाव बरता है सब भग् प्राप्ति होती है तुलारासिवारो आप बड़े भाग्य साली हैं आपकी कुनली के लगन में केतु सुर्ज और सुक्र का गोचर आप बड़े भाग्य साली हैं आपकी कुनली के सप्तम भाव में राभु का गोचर आप बड़े भाग्य साली हैं कि आपकी कुनली के सुखस् आज ये विरस्पती आपकी कुंडली के छट्टे भाव में और आपकी कुंडली के द्वाव में बुद्ध का गोचर है सुक्र का रासी परिवर्टन सिद्य योग उसन चत्र में भाग्य का दरवाजा खुलेगा आपकी किस्मत बदलेगी आप अपनी मंजिल पाही लेगे भाग्य साली धन्वान होगे जिस काम में भाग्य अजमाएंगे वही सफलता मिलेगा ये सुभ संजोग है उर्जा सक्ती देने वाला आपकी जीवन में स्वभग्य सम्रिद्धी सुख लिकार आने वाला सुख्र का रासी परिवर्टन और तिरकोन राज्योग आपकी जीवन में बरे लाब और स्वभग्य दे रहा है रिगवेद में कहा गया है पुस्न चत्रे मंगल करता है धन दायक है और पुस्न चत्र में जब सुक्र का रासी परिवर्टन सिध्योग में होता है तो आपके भग्य चमकने लगते हैं आपकी जीवन में सुप्फल की प्राप्ती होती है आपका पावर आपका पोजीशन धन सोहरत इज्जत आपकी जीवन में बढ़ता है अकूद धन कमाते हैं नई नौक्री मिलती है जीवन में सुक्सम्रिद्धी स्वभग्य की प्राप्ती होती है अज सनी सुक्र और विरस पती आपके लिए बड़ा भग्य साली होगा आज भगवान विश्नु का असिरवाद सनी का परभाव सुक्र का रासी परिवर्तन आप बड़े भग्य साली हैं आपके जीवन में ये समय धन धान से युक्त जीवन की सारी भिग्नबाधाओं को दूर करेगा तरक्की के नए र आस्ते खुलेंगे रिष्टों में प्यार बढ़ेगा आपकी जीवन में मान सम्मान की प्राप्ति होगी परिवार में खुसियों का महौल होगा जीवन में सुक्स्विदा बढ़ेगा भोग बिलास आपकी जीवन में बढ़ेगा यानि आपकी जीवन में किसी परकार की तक आपकी कुणली में माता लच्मी का अगमन हुआ है सफलता काम्यावी और सुख है अब आपके जीवन में धन प्राप्ती का योग है इस्तरी से सुख मिलेगा परिवार में खुसियों का उसर आएगा सुख सांती सम्रिद्धी और महत्वकांचा की पूर्ती होगी आप अकर्स होगा जोस होगा आपके जीवन में कुछ पानी की उर्जा होगी उर्जा परदान करने वाला सोर्जे जीवन में सुख सभग्य देने वाला सुक्रे आज आपकी कुणली के लगन में गोचर कर रहा है जबकि जीवन में सुख सांती आनंद देने वाला केतु का परभाव भी आपके लिए बड़ा सुभ है आज आपकी कुनली के सक्तम भाव में राहु बैठा है इस्त्री पुत्रे धन का सुख है यानि आपकी जीवन में नित्रित करने की छमता आपते जस्वी होंगे स्वाभी मानी होंगे आपकी जीवन में भाग्योदे आरंब हो गया है अपने प् आगे प्रबल है खुशियां बरहेगी आपकी जीवन में बरे लाब और बरी शफलता आपको प्राप्त होगी आज का दिन शुखों का भोग करने वाला जीवन में नई सुर्वात इस्त्री का सुखे आपको और भी जादा भग्य साली बनाएगा जीवन में प्रगती की रास्ते पर आप आगे बढ़ेंगे मंगल की दसा में भग्य उदेव होगा क्योंकि मंगल आपकी कुनली के भाग्यस्थान में बैठा है और इस समय सुक्रे, सुर्जे, बुद्दे, ये तीन गरा मंगल के परभाव से परभावित है जबकि चंद्रमापुस नचत्र में सनी के परभाव से और राभु भनी नचत्र में सुक्र के परभाव से परभावित है यदि आपके कर्म अच्छे वे तो सफलता आपके कदम चुमेगी भाग्य बुलंद है हर काम आपका पूरा होगा बैवाहिक जीवन में खुसिया बरेगी आपकी जीवन में आनंद और सुक बरेगा आज ये केंदर तिरकोन, राजियोग यारी आपकी कुणली के पंचम भाव, आपकी कुणली का भाग्य अस्थान और आपकी कुणली का लगने तीनों जगा पर ग्रहों की दसा ग्रहों की द्रिश्टी आपके लिए बड़ा सुभ है जो आपकी जीवन में सुख देगा हर असर का आप लाब उठाएंगे जीवन में सुख की कामना पूरी होगी बड़े भाग्य साली हैं अपने लच की प्राप्ती करेंगे बुद्धिमान हैं सासी हैं आपकी जीवन में जवर्दस तरक्की समरिद्धी का योग है सुभाग्य सुख बढ़ेगा क्योंकि पुर्ष नचत्रे स्रेष्ट होता है आपकी जीवन में बड़े सुख सुभाग्य लेकर आता है तो दिपावली से पहले पुष नचत्र में सुक्र का रासी परिवर्तन सरी विरस्पती का परभाव आपके लिए लच्मी का आग्मन आपकी कुर्ली में बड़े भग्य साली हैं तिरकौन राज्योग में आपकी जीवन में सुख सम्रिद्धी बढ़ेगी धन की बरसा होगी पावर पोजीशन सोहरत इज्जत आपको प्राप्थ होगा आप बड़े भग्य साली है तुला रासी बारू आज का दिन चार चरन में बैतीत होगा पर्थम चरन का स्वामी सुर्ज है दुत्य चरन का स्वामी बुद्ध है तुत्य चरन का स्वामी सुक्र है चतुर चरन का स्वामी मंगल है आज चंद्रमा आपकी कुम्ली के कर्मस्थान में गोचर कर रहा है सुर्जे जो आपके लिए लावस्थान का स्वामी है आज लगन में बैठा है सात में केतू और सुक्र का गोचर है सुर्ज आपके जीवन में उत्सव लेकर आएगा आपके जीवन में साहस सौर्ज को बढाएगा आपके जीवन में प्राक्रमी बनाएगा और अपने ताकत से जीवन का सुख है आप ब्राप्त करेंगे दूत्ये चरन का स्वामी बुद्ध जो आपकी कुनली के द्वादस भाव में बैठा है भग्यास्थान का स्वामी है अच्छी नौकरी अकूत धन का योग बनाएगा वहीं सुक्रे जो आपकी कुनली के लगन में गोचर कर रहा है सुक्र का रासी परिवर्तन आपके लिए बड़ा सुभ है बड़ा प्रभाव साली योग है आप बड़े बड़े काम करेंगे अपनी मंजिल पाही लेंगे भग्यशाली और धन्वान बनेंगे जहां भी भग्या जमाएंगे वहीं सफलता मिलेगा आपके लिए सुक्सवा का मंगल बड़ा प्रभाव साली होकर आपकी कुनली के भग्यस्थान में बैठा है मंगल के प्रभाव से सुक्र प्रभावित है मंगल के प्रभाव से सनी प्रभावित है मंगल के प्रभाव से सुर्ज प्रभावित है और मंगल अपने नच्छतर मिल्क सिरा में बैठा है या सुफ परभाव आपकी कुनली से दूर होगा और बड़ी सफलता काम्याबी पाएंगे क्योंकि मंगल आपके लिए धन स्थान का स्वामी है आज भाग्य स्थान में गोचर कर रहा है यह सस्वी वैभव साली आज का दिन गिनस्पति का परभाव सुक्र का परभाव मंगल का प परदी भी होगी तो तुला रासी वारों विस्तार से रासी फल जानने से पहले चलिए जानते हैं आज का सुब मुरत ग्रहों की दसा आज का पंचांग मंगल वार का दिन 18 अकुबर कातिक मा किसफच की अश्टिवीति थी सिद्योग पुस्ण चत्रे सनी सुक्र बिहस्पत अपने आशिर्वात से आज आपके लिये सिद्योग में भग्य को चमकाएगा जब की सुक्र का रासी परिवर्तन आपकी जीवन में सुक्ह समृद्धी स्वभग लेकर आएगा धन की बरसा होगी उत्सओ का महौल होगा मन में खुसी होगा जीवन में लाव समृद्धी का योग है अब आपकी जीवन की सारी चिंता दूर होने वाली है किस्मत का सितारा मेहरवान है आपके प्रयास सफल होगे आपकी जीवन में सुख सब्रिद्धी बढ़ेगा लाप का योग बनेगा आपका बैपार अच्छा चलेगा अकूद धन कमाएंगे बड़ी सफलता पाए नौकडी में सुख फलो की प्राप्ती होगी और स्टूडेंट के लिए जीवन में उनती तरक्की का योग बनेगा आज का भाग्य साली दिन आपके लिए बड़ा सुभ है आज मंगल बार का दिन है सनी सुक्र विरस्पती का परभाव है सुक्र का रासी परिवरतन आज आज का दिन बड़ा भाग्य साली है आज ये ब्रह मूरत सुभा 4 बचकर 43 मिनत सनी का परभाव आपके लिए सिद्ध योग में जीवन में सुखों को बढ़ाने वाला सावित होगा अभी जीत मूरत 11 बचकर 43 मिनत मंगल चंदरमा का परभाव भाग्यस्थान में मंगल और क पर मस्थान में चंद्रमा आज का दिन अपने कर्म का सुख है आप प्राप्त करेंगे अपने मिहनत का फल पाएंगे विजय मूरत दो बजे से दो बच कर च्छी आलिस मिनट बड़ी सफलता काम्यावी आपकी जीवन में मिलेगी बड़ा सुख सौभगी का योग है आज का र लकी कलर ओरेंज होगा लकी नमर सेक्स होगा तो आज ये सिद्ययोग पुस्न चत्र में सनी का परभाव सुक्र का रासी परिवर्तन पावर पोजिशन धन सोहरत आपके लिए दिन बड़ा भग्य साली है तिरकोन राज्योग आपकी जीवन में सुक्सम्रिद्धी को बढ़ सिद्ययोग पुस्न चत्र में लच्मी का आगमन दिपावली से पहले भग्योदे का योग तुला रासी भरो आप भरे भग्य साली है हनमान जी का दर्शन करें हनमान जी की पूजा करें ग्रहों प्याधारी तपने रासी फल के लिए रासी फल को लाइक करें की देपता का नाम लिखे आज के लिए इतना ही फिर मिलेंगे सी रासी फल कार्शकरम में तब तक के लिए मुझा आग्या दे आपका दी सुभो जै स्री राम जै हनमान